नमश्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, Who moved my cheese का हिंदी रिव्यू और समरी तो आप ये विडियो आखिर तक पूरा देखते रहिए. हमारे समाज में हर कोई सैटल होना चाहता है, चाहे वो जॉब करके, बिजनस करके, शादी करके या अपना खुद का घर बनाके, हर इनसान की सैटल्मेंट की डेफिनिशन अलग है, लेकिन लगभग सभी लोग सैटल होने के बाद थोड़ा रिलेक्स होते हैं, चिजों को कंसिडर करने लगते हैं, और चिजों में बदलाव पसंद नहीं करते, ऐसे ही कई साल बित जाते हैं और अचानक समाज में एक बदलाव आता है और हम उस चेंज को एडेप्ट नहीं कर पाते जिसकी वजह से हमें धेर सारा नुकसान उठाना पड़ता है, एक समय मोबाईल की दुनिया पर राज करने वाली नोकिया, फोटोग्राफी फील्ड में राज करने वाली कोडेक बदलाव ना करने की वजह से आज कहा है, रिसेंट एक सामपल को लिया जाए तो जियो के आने के बाद इतने सालों से टेलिकॉम सेक्टर में काम करने वाली कमपनी जेटल, आइडिया, वोटाफोन आज क्यों स्ट्रगल कर रही है, चाहे हम जॉब करते हो, बिजनस करते हो या हम कोई और्गनाइजेशन चलाते हो, बदलाव की वजह से हमारी लाइफ में कोई भी मुसीबत ना आये, इसलिए यह कहानी है, दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, हम फूल आडियो बुक वो भी हिंदी भाशा में और लाइफ चेंजिंग बुक समरीच के विडियो बनाते हैं, तो चलिए कहानी शुरू करते हैं, बहुत दूर एक भूल भुलया में दो चुहे रहते थे जिनका नाम था स्निफर और स्करी और इसी भूल भुलया में दो चुहे जितने छोटे इनसान रहेते थे जिनका नाम था हम और हो, ये चारों एक दुसरे से बहुत अलग थे लेकिन इन सब में एक बात कॉ संथ था और जीने के लिए सबसे जरूरी भी था वो चारों हर रोज सुबह अपने रनिंग शूच पहेंग कर उस भूल भूलया में चीज धूंडने जाते थे चीज धूंडने के लिए स्निफर और स्कुरी अपने इंट्यूशन का उसे करते थे और हम और हो इनसान थे इसलि सारा चीज मिलने के बाद भी स्निफर और स्कुरी हमेशा की तरह सुबह जल्दी उटके चीज स्टेशन सी पहुंचके चीज खाते थे वही हम और हो हर रोज लेट उटके चीज खाने जाते क्योंकि उन्हें पता था कि वहाँ पे इतना चीज है कि वो उसे जिंदगी भर ख सकते है और इसलिए वो कमफिटबल और सिक्यो फील करने लगे लेकिन स्निफर और स्कुरी इतने सिक्यो नहीं थे वो हर रोज चीज की क्वांटिटी और क्वालिटी को चेक करते थे धीरे धीरे उन्हें ये समझ आने लगा कि चीज खतम हो रही है जबकि हम और होका इस बा पादा टाइम सोचने में नहीं गवाया और दूसरी चीज ढूंडने के लिए वो बाहर पड़े थोड़ी देर बाद जब हम और होची स्टेशन पहुंचे तो खतम हुए चीज को देखकर वो बॉखला गए हम गुससे से जोर जोर से चिलाने लगा मेरा चीज किस ने लिया उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या करें उनके सारे प्लांज उस चीज के वहा होने के उपर ही डिपेंड थे थोड़ा संभालने के बाद होने हम से कहा कि क्यों ना हम बाहर जाकर नई चीज ढूंडे तब हम ने हो से कहा बिलकुल नहीं मैं जल्दी ही पहले ज जूंड रहे थे ऐसे रास्ते पर जा रहे थे जहां वो पहले कभी नहीं गए थे थोड़े ज़्यादा एफट्स लेने के बाद स्निफर और स्करी चीज स्टेशन एन पहुंचते हैं जहां उन्हें चीज मिलता है हेम और होची स्टेशन सी में हर रोज जाकर चीज के लोटने का इंतजार करते थे लेकिन हर रोज वो निराश होकर घर लोटते थे अभी मैं आपको ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगा इस स्टोरी के बारे में मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप खुद पूरी आडियो बुक सुने जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है ये एक काफी छोटी किताब है और ये सिर्फ एक घंटा दस मिनट की किताब है तो इसे हर कोई सुन सकता है इस स्टोरी से हमने चार बाते सीखी एक, ये बात अच्छे से समझ लो, दुनिया में कोई भी चीज पेर्मेनन्ट नहीं है सिवाए चेंज के आप चाहो या ना चाहो आपकी लाइफ के हर आस्पेक्ट में चेंजेस आएंगे जॉब में, बिसनस में, रिलेशन में, हील्थ में, समाज में, सो किसी भी चीज को कंसिडर मत करो दो, पहले से चेंजेस के लिए तैयार रहो 3. आसपास के चीजों में होते हुए changes पर पहले से नजर रखो, ये करने से आने वाली हर मुश्किल के लिए आप तैयार रहोगे 4. जब भी कोई change आये तो उसके बारे में बुरा फील करने की वज़े उस change को accept करो और खुद को बदलो तो दोस्तों यही तक का था हमारा ये विडियो, आपको ये विडियो कैसा लगाए हमें नीचे comment में जरूर बतिएगा और विडियो को like और share जरूर करिएगा और आप अगर इसकी full audiobook free में सुनना चाहते हैं तो link मैंने description में दे रखी है धन्यवाद